kunwer sachdev भारत की leading power solution company Su-Kam solar inverter के संस्थापक और एमडी है और साथ ही वे एक महान खोजकर्ता, मार्केटर, प्रेरणादायक वक्ता और उद्योजक भी है। सचदेव का जन्म एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था, लेकिन सचदेव ने कभी भी अपनी आर्थिक परिस्थितियों को अपनी सफलता के बीच में नहीं आने दिया और सिर्फ 15 वर्ष की आयु में ही वे एक महान सफल उद्योजक बन गए। अपने व्यवसाय की शुरुआत उन्होंने अपने बड़े भाई के साथ मिलकर साइकिल पर पेन बेचते हुए की थी और बाद में उन्होंने एक सफल केबल टीवी कम्युनिकेशन व्यवसाय की स्थापना दिल्ली में की थी। एक खोजकर्ता के रूप में उन्होंने जल्द ही भारत के पावर बैकअप इंडस्ट्री के विकास और उनकी ज़रूरतों को भांप लिया था और उन्नीस सौ अट्ठानवे में ही उन्होंने सुकाम पावर सिस्टम की स्थापना करने के लिए केबल टीवी के व्यवसाय को बंद करने की ठान ली। कुछ ही सालों में कड़ी मशक्कत और मेहनत करते हुए उन्होंने आज सुकाम को भारत की मुख्य कंपनियों में से एक बनाया। आज सुकाम इंडियन मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन है और इसे भारत की सबसे विकसित और तेजी से बढ़ने वाली इंडस्ट्री में से एक माना जाता है। यह कंपनी तेजी से विकसित होने वाली टॉप 500 कंपनियों की सूची में भी शामिल है। सचदेव ने भी तकरीबन 90 देशों तक अपनी कंपनी को पहुंचाया है और इसका लक्ष्य अफ्रीका और एशिया के ज्यादातर भागों को कवर करना ही है। यूपीएस इन्वर्टर इंडस्ट्री में खोज, दिल्ली यूनिवर्सिटी से मैथमेटिकल स्टेटिस्टिक्स और लॉ की डिग्री हासिल करने के साथ ही और साथ ही बिना किसी टेक्निकल बैकग्राउंड के होने के बावजूद उन्होंने पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में महारत हासिल कर रखी थी। विविध व्यवसायों को संभालते हुए भी वे सुकाम के आर एंड डी डिवीजन के हेड बने। इंडियन पावर बैकअप इंडस्ट्री में टेक्नोलॉजी और डिजाइन के लिए पेटेंट फाइल करने वाले सचदेव पहले भारतीय उद्योगपति थे। विश्व के पहले प्लास्टिक बॉडी इन्वर्टर के आविष्कार का श्रेय भी उन्हें ही दिया जाता है और उनके इस आविष्कार को इंडिया टुडे ने इनोवेशन ऑफ द डिकेड का भी नाम दिया। कुंवर ने वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजीज जैसे मोस्फेट, माइक्रो कंट्रोलर बेस्ड और डीएसपी साइन वेव का आविष्कार कर पावर बैकअप इंडस्ट्री में क्रांति ला दी थी। उन्होंने भारत को होम यूपीएस भी दिया जिसमें यूपीएस और इन्वर्टर दोनों के गुण थे। सुकाम के आने से पहले इन्वर्टर उद्योग पर 100 से भी ज्यादा लोगों का शासन था जो घटिया माल बेच रहे थे, लेकिन कुंवर ने पूरे इन्वर्टर उद्योग को अपने आविष्कार से चुनौती दी रखी थी। कुंवर अपनी उपलब्धियों से कभी संतुष्ट नहीं थे और उनमें हमेशा कुछ नई टेक्नोलॉजी का आविष्कार करने की भूख लगी रहती। कुंवर को कई बार लगता था कि यदि वर्तमान में सभी इलेक्ट्रॉनिक टच स्क्रीन और वाईफाई से जुड़े हैं तो होम यूपीएस क्यों नहीं। इसी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने यूपीएस की टेक्नोलॉजी में बदलाव किए और आज कुंवर अपना पहला टच स्क्रीन यूपीएस लॉन्च करने के लिए तैयार है, जिसमें वाईफाई की सुविधा भी दी गई है।
एक दिन ऐसा भी होगा शायद ही किसी ने सोचा होगा। पावर बैकअप इंडस्ट्री के विकास में उनके बहुत से महत्वपूर्ण योगदानों को देखते हुए उन्हें इन्वर्टर मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। The solar man of India technovation के प्रति कुंवर का प्यार हमेशा बढ़ता ही गया था। ग्रीन एनर्जी का निर्माण करने में उन्हें काफी रुचि थी। उनकी इच्छा थी कि भारत में हर जगह पर ग्रीन एनर्जी का निर्माण होना चाहिए। एक दशक पहले सौर ऊर्जा के उपकरण आने वाले दशकों में क्रांति लाएंगे। उनके घर से संबंधित सौर उपकरणों में सोलरकॉन एग्जिस्टिंग इन्वर्टर को सोलर इन्वर्टर में बदलता है और ब्रेनी दुनिया का पहला हाइब्रिड सोलर होम यूपीएस शामिल है। उन्होंने बहुत से छोटे हाउस रिमोट से लेकर बड़ी इंडस्ट्री के लिए भी सोलर उपकरणों की खोज की है। यूनिक सोलर डीसी सिस्टम के निर्माण में भी उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। कुंवर के कठिन परिश्रम के बाद ही सुकाम सर्वाधिक मार्केट शेयर पाने में सफल रही। फिलहाल सुकाम का लक्ष्य भारत के हर एक घर को सोलर एनर्जी से जोड़ना है। उनका मंत्र यही है, I innovate therefore I am, यानी बेहतरीन विक्रेता। सुकाम की स्थापना के पहले वर्षों में ही कुंवर ने मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग के महत्व को जान लिया था और इसी वजह से सुकाम अखबार में विज्ञापन देने वाली पहली इन्वर्टर कंपनी बनी। कुंवर के पावर सॉल्यूशन सेक्टर में आने से पहले किसी भी कंपनी का विशिष्ट प्रोडक्ट मैनुअल या कैटलॉग नहीं था, लेकिन कुंवर ने इसे बदलकर सुकाम के सभी प्रोडक्ट का एक बेहतरीन और आकर्षित मैनुअल प्रोडक्ट बनाया था। कुंवर ने अपनी कंपनी सुकाम के लिए बेहतरीन मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बना रखी थी और इससे पहले किसी कंपनी ने मार्केटिंग स्ट्रेटेजी नहीं बनाई थी, लेकिन इसके बाद नब्बे के दशक में सभी ने उनके रास्तों पर चलते हुए मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बनाना शुरू किया। इसके बाद सुकाम प्रसिद्ध ढाबों के बोर्ड स्वयं बनाकर उन्हें गिफ्ट करती थी और उन पर अपने उपकरणों का विज्ञापन भी देती थी। इसके पीछे एक कहानी भी है, जिसके अनुसार एक बार कुंवर कश्मीर में दाल सरोवर देखने गए थे और वहां उन्होंने बहुत सी खूबसूरत सीकर नाव भी देखी और अगले ही दिन वे सभी नाव सुकाम में परिवर्तित हो गई। कुंवर उन महान उद्योजकों में से एक है जिन्होंने इंटरनल ब्रांडिंग के महत्व को समझा। कुंवर ने सुकाम कल्चर को इस तरह से सजाया था कि उनका पूरा स्टाफ सभी त्योहार, इसमें सुकाम का खेल सप्ताह भी शामिल है, खुशी से मनाते थे। उनका स्टाफ किसी बड़े परिवार से कम नहीं था। एव और अभिनेता रवि किशन के साथ मिलकर कुंवर ने अपना पहला reality TV show India greatest salesman sale का बाजीगर भी लॉन्च किया। इससे पहले विक्रेता लोगों को प्रेरित करने के लिए किसी ने भी इस तरह के शो को नहीं देखा था। इस शो को बहुत लोगों ने पसंद किया और हजारों और लाखों लोगों ने इसमें भाग लिया और इसके विजेता आज सुकाम में काम करते हैं। भारतीय ब्रांड को वैश्विक बनाना।
kunwer sachdev का हमेशा से ही यह मानना था कि यदि आप सपने देख सकते हो तो तो आप उन्हें पूरा भी कर सकते हो और उनकी इसी सोच ने Su-Kam को भारत की सबसे बड़ी पावर बैकअप सॉल्यूशन कंपनी बनाया। वे अपने इस भारतीय ब्रांड को वैश्विक स्तर पर प्रसिद्ध करने चाहते थे और ऐसा करने में वे सफल भी हुए। अपने ब्रांड को वैश्विक स्तर पर फैलाने के लिए उन्होंने कई विदेश यात्राएं भी की थी। कुंवर के मार्गदर्शन में ही Su-Kam तकरीबन 90 देशों में स्थापित हो सकी। Su-Kam अब इंटरनेशनल ब्रांड बन चुका था और इसके साथ ही अफ्रीका और नेपाल जैसे देशों में Su-Kam को कई अवार्ड भी मिले। अफ्रीका में लोग चीनी और अमेरिकन कंपनियों की तुलना में इस मेड इन इंडिया ब्रांड पर ज्यादा भरोसा करते हैं। अवार्ड और नाम निर्देशन, उद्योगपति, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के चलते उन्हें बहुत से पुरस्कार मिले हैं, जिसमें मुख्य रूप से भारत सरकार द्वारा दिया गया भारत शिरोमणि और एर्न्स्ट एंड यंग का साल के सर्वश्रेष्ठ उद्योगपति अवार्ड शामिल है। आज kunwer sachdev की जीवनी को देखते हुए हम निश्चित तौर पे यह कह सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति को सफल होने के लिए डिग्री की जरूरत नहीं होती, बस आपका टैलेंट ही आपको सफल आदमी बनाता है। क्या आप जानते हैं कि बिल गेट्स और फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकेरबर्ग कॉलेज से निकाले गए ड्रॉप आउट हैं, फिर भी वे सफल हैं, क्योंकि दोस्तों, रात नहीं ख्वाब बदलता है, मंजिल नहीं कारवां बदलता है। जज्बा रखे हरदम जीतने का, क्योंकि किस्मत चाहे बदले या न बदले, लेकिन वक्त जरूर बदलता है।